देखो RRB NTPC में डॉक्यूमेंट्स वगैरह किस तरीके से अपलोड करना है, इन फोटोज़ को किस तरीके से एडिट करना है, सही फॉर्मेट क्या होगा आपको फोटो अपलोड करने का, सो that कि आपका जो फॉर्म है वो रिजेक्ट ना हो। और यहाँ पे जो सिग्नेचर वगैरह देख रहे हो इसको किस तरीके से रिसाइज वगैरह करना है और कौन कौन से एग्जैक्टली डॉक्यूमेंट लगेंगे वो मैं इस वीडियो में बता देता हूँ। बहुत सारे कमेंट आ रहे थे रिसाइज वगैरह करने को लेकर, सो that कि आप खुद से ही फॉर्म फिल कर पाओगे और चीज़ों को करेक्ट वे में कर पाओगे। तो जो पहला डॉक्यूमेंट है, सारे डॉक्यूमेंट को मैंने यहाँ पे डिस्कस कर लिया है, तो वीडियो को एंड तक देख लेना और वेबसाइट पर जाके एग्जैक्टली मैं आपको दिखा भी दूंगा कि फोटो वगैरह को रिसाइज कैसे करना है, बिल्कुल सिंपल वे में। तो पहला जो डॉक्यूमेंट है वो है Aadhaar card link with mobile number, मतलब जो भी आपका आधार कार्ड है ना वो भी आपके मोबाइल नंबर से लिंक रहना चाहिए, क्योंकि वहाँ पे एक ओटीपी जाएगा। जो दूसरा डॉक्यूमेंट है वो है टेंथ का सर्टिफिकेट, ठीक है। सर्टिफिकेट और मार्कशीट अलग अलग होता है किसी किसी बोर्ड में, जैसे कि एमपी बोर्ड या फिर यूपी बोर्ड में दोनों एक में ही आता है, लेकिन किसी किसी बोर्ड में अलग भी होता है, पहले अलग आता था। तो आपको सर्टिफिकेट है ना उसको अपलोड करना है। यहाँ पे देखो मैंने लिख रखा है कि इसको अपलोड करना है और उसका जो डेट ऑफ इशू है वो आपको फिल करना है वेबसाइट पे, और जो पीडीएफ है वो पीडीएफ में अपलोड करना है, मतलब जो भी फोटो होगा उसको पीडीएफ में कन्वर्ट करके उसको पाँच सौ के बी के अंदर में ही करके, मतलब सौ से पाँच सौ के बी के बीच में आपको अपलोड कर देना है। दूसरी जो चीज़ है डॉक्यूमेंट है वो ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट है, ठीक है। ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट को आपको अपलोड नहीं करना है, इसमें जो डेट ऑफ इशू है और किस ईयर में आप पास आउट हुए थे वो आपको वहाँ पे फिल कर देना है, अपलोड नहीं करना है। और बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो मुझे कमेंट कर रहे थे कि ट्वेल्थ का फिल करने को आ ही नहीं रहा है, तो भाई आपको परेशान नहीं हो रहा है, नहीं आ रहा है तो फिर कोई दिक्कत नहीं, आपको फिल नहीं करना है। लेकिन मेरे में आया था तो मैंने ट्वेल्थ वाला सर्टिफिकेट को जो है वो डाटा उसका मैंने फिल कर दिया, लेकिन एक बार अच्छे से चेक कर लेना। मैंने टेंथ का किया, फिर ट्वेल्थ का किया, फिर मैंने ग्रेजुएशन का किया, मतलब टेंथ ट्वेल्थ फिर ग्रेजुएशन का किया, तब ये जाके सीरीज वाइज में हो गया। आप ये चीज़ करना। जो फोर्थ है वो ग्रेजुएशन का सर्टिफिकेट है, उसको भी अपलोड नहीं करना है, उसका डेट ऑफ इशू और यूनिवर्सिटी का जो नाम होता है वो आपको वहाँ पे फिल कर देना है, उसको भी अपलोड नहीं करना है। और ये थर्ड ईयर का करना है, ध्यान देना कि ये थर्ड ईयर का, या फिर अगर आपने बीटेक वगैरह कर रखा है तो फोर्थ ईयर का, यानी कि बिल्कुल जो लास्ट ईयर है ना उसका सर्टिफिकेट आपका जो डेट ऑफ इशू है और बाकी जो डाटा है उसको करना है, सेकेंड ईयर का नहीं करना है, और जो फाइनल सर्टिफिकेट मिलता है उसका भी नहीं करना है, थर्ड ईयर वाला करना है। तो ये चीज़ ध्यान देना। नाउ जो ईमेल आईडी है वो भी आपकी जेन्युइन होनी चाहिए, उसको इन तक रखना है। तो आपके पास एक ईमेल आईडी होनी चाहिए और आधार कार्ड लिंक, मतलब जो मोबाइल नंबर है वो आधार कार्ड से लिंक होना चाहिए, और कोई भी आधार कार्ड वगैरह भी आपको अपलोड नहीं करना है। नो आधार, अगर आपके पास आधार नहीं है तो पासपोर्ट वगैरह जो है उसका नंबर आपको फिल करने को मांगेगा, उसमें आप नो ऑप्शन करके इसको आप फिल कर सकते हो। नाउ जो फोटोग्राफ है, फोटोग्राफ है जो वो छः महीने से पुराना नहीं होना चाहिए। अगर आपके पास पुराना फोटो है बहुत ज़्यादा तो उसमें ज़्यादा आप दस बीस रुपये बचाने के चक्कर में आपका फॉर्म जो है वो रिजेक्ट हो जाएगा। तो छः महीने से ओल्ड फोटो मत अपलोड करना, नया वाला ही जो है ना वो अपलोड करना, मतलब खिंचा लेना फोटो यार, तीस पैंतीस रुपये में आपको फोटो निकल जाएंगे। और जो वाइट बैकग्राउंड है ना इसमें आपको खिंचाना, ठीक है, और चश्मे लगा के मत खिंचाना, सिक्स मंथ ओल्ड ओनली, ठीक है। वाइट बैकग्राउंड, वाइट बैकग्राउंड का मतलब क्या है, इसमें भी आपको वाइट वाइट दिख रहा होगा, लेकिन ये एसएससी में है तो इसमें ले लेता है एसएससी में, लेकिन जो रेलवे में, रेलवे में आपको ये वाला बैकग्राउंड नहीं लेता है, उसमें आपको ऐसा बैकग्राउंड करना पड़ेगा। ये वाइट देख रहा हूँ ना, ऐसा करना पड़ेगा। इसको लेके मैं वीडियो अभी बता देता हूँ किस तरीके से आपको ये वाइट बैकग्राउंड करना है, बिल्कुल सिंपल वे है। तो इस तरीके से आपको अपलोड करना है, ये सही तरीका है और ये गलत तरीका है, ठीक है।
अगर ले लेता है तो कोई बात नहीं, लेकिन आपको इस तरीके से अपलोड करना है, ठीक है। और आल्सो अपलोड अंदर थर्टी टू सेवेंटी के भी किस तरीके से आपको साइज वगैरह करना है वो भी मैं आपको बताता हूँ। और जेपीजी फॉर्मेट में करना है। और जो रिजोल्यूशन है ना, रिजोल्यूशन आपका two forty into three twenty होना चाहिए, यानी कि टू फोर्टी ये आपका विड्थ होना चाहिए और थ्री ट्वेंटी आपका हाइट होना चाहिए फोटो का। तो ये ध्यान देना, इस फॉर्मेट में आपको एग्जैक्टली करना है। साइन जो है इन ब्लू और ब्लैक पेन से करना है, मतलब ब्लू या फिर ब्लैक पेन से ही आपको साइन करना है। यहाँ पे मैंने ब्लू पेन में कर रखा है और वाइट पेपर पे करना है under thirty to seventy K B, same to same जितने के बी में इसको करना है उतने के बी में ही इसको करना है। और इसका जो रिजोल्यूशन है वो वन फोर्टी, इसका जो ये विड्थ है वन फोर्टी होना चाहिए और हाइट जो है वो सिक्सटी पिक्सल होना चाहिए। भी मैं आपको बता दूंगा अभी जस्ट। सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ कौन कौन से डॉक्यूमेंट लग रहे हैं। कैटेगरी सर्टिफिकेट जो है उसका नंबर लगेगा, कैटेगरी सर्टिफिकेट का नंबर, डेट ऑफ इशू, ये पूरा ऊपर में लिखा होता है। यहाँ पे ही आपका डेट ऑफ इशू लिखा रहता है ऊपर में, ये सर्टिफिकेट है मान लो तो ये ऊपर में लिखा रहेगा डेट ऑफ इशू और यहाँ साइड में लिखा रहेगा सर्टिफिकेट नंबर। और इशूइंग जो अथॉरिटी होता है वो यहाँ पे रहेगा कौन इशू किया है, ठीक है। वहाँ पे जो मुहर जिसका रहता है ना स्टैम्प, वही होता है इशूइंग इशूइंग अथॉरिटी। और इसको अपलोड नहीं करना है, ठीक है, ये चीज़ ध्यान देना। और पेमेंट करने का जो मोड है वो बहुत सारे मोड हैं, उसमें किसी तरीके से आप, आप पेमेंट कर सकते हो, यूपीआई के थ्रू पेमेंट कर सकते हो या फिर आप बाद में भी पेमेंट कर सकते हो, पे लेटर, मतलब पे लेटर का मतलब ये नहीं है, बाद में पेमेंट कर सकते हो, फॉर्म को वहीं पे पॉज कर सकते हो, लेकिन आप कोशिश करना कि तुरंत ही फिल कर दो, मतलब पेमेंट कर दो, सो that कि आप बाद में इसको भूलो मत। दूसरी चीज़ है, आप यूपीआई से पेमेंट कर सकते हो, वहाँ पे एक बार कोड आएगा, उस बार कोड को स्कैन करके भी आप अपना जो फॉर्म है उसको पेमेंट कर सकते हो। और इसकी वीडियो मैंने ऑलरेडी बना रखी है किस तरीके से लाइव आपको फॉर्म फिल करना है, तो वो जाके देख लो। इसके जस्ट एक पीछे ही वीडियो मैंने उसको अपलोड कर रखा है, तो वो जाके देख लो, सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। सबसे पहले आपको गूगल पे जाना है, वहाँ पे रिसाइज इमेज करके सर्च करना है और यहाँ पे आपको जो थर्ड ऑप्शन देखोगे resize multiple image at once, I love M G करके इसकी वेबसाइट है, इस पर आपको नॉर्मली क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करोगे यहाँ पे सेलेक्ट ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे ये जो फोटो इसका जो रिजोल्यूशन देख रहे हो ये काफ़ी गलत है, तो इसको मैंने सेलेक्ट कर लिया, ठीक है। आप अपनी फोटो सेलेक्ट कर लेना, कितनी भी उसको साइज वगैरह उससे कोई भी मतलब नहीं है, यहाँ पे आप सेलेक्ट कर लिए। यहाँ पे मेंटेन एक्सेप्ट रेशियो लिख रहा है, इस पर आपको अनसेलेक्ट करना है और यहाँ पे आपको विड्थ और हाइट जो मैंने पीडीएफ दे रखी थी वहाँ से देख के फिल कर देना है। Two forty into three twenty है तो इसको मुझे वहाँ पे फिल करना है, two forty into three twenty, तो यहाँ पे मैंने फिल कर दिया two forty into three twenty, three twenty मैंने फिल कर दिया। उसके बाद फिर कुछ भी नहीं करना है, नॉर्मली आपको रिसाइज इमेज पे क्लिक करना है। तो ये बिल्कुल रिसाइज हो गया, इसको मुझे डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। तो ये मैंने डाउनलोड कर रखा है और ये जो डाउनलोड है ये मेरे डाउनलोड्स ऑप्शन में आ चुका है। तो देखो ये आ चुका है और यहाँ पे रिसाइज भी आप देख रहे हो two forty pixel into three twenty हो चुका है। अब देखो जो सेकंड काम करना है वो आपको इमेज वाइट बैकग्राउंड चेंज, यानी कि आपको जो बैकग्राउंड है उसको वाइट करना है, अदरवाइज वो आपका फोटो ही नहीं लेगा। तो यहाँ पे ये जो वेबसाइट है फोटो रूम करके वो आपको पहले नंबर पे मिल जाएगा सर्च करने पे, लिंक भी मैं आपको कमेंट बॉक्स में दे दूंगा। इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे स्टार्ट फ्रॉम ए फोटो पे क्लिक करना है, यहाँ पे इमेज पे क्लिक करना है, यहाँ पे आपको ओपन करना है। जैसे ही आपने ओपन किया ये फोटो देखो ओपन हो गया। यहाँ पे ये देखो इसने बैकग्राउंड को वाइट कर दिया बिल्कुल, यही एक्सेप्टेबल फॉर्मेट है रेलवे का, ठीक है। यहाँ पे आपको डाउनलोड करना है, कुछ नहीं, यहाँ पे इमेज जो रिजोल्यूशन दिखा रहा है पिक्सल वो फेक है, मतलब यहाँ पे इसके रिजोल्यूशन चेंज नहीं करेगा। स्टैंडर्ड रिजोल्यूशन पे क्लिक करके आपको इसको डाउनलोड करना है। तो ये फोटो मेरा डाउनलोड हो गया, यहाँ पे जाके आप डाउनलोड में देख सकते हो ये फोटो डाउनलोड हो गया। और इसका जो पिक्सल है वो same to same two forty into three twenty है, इसको जाके आप गेट इन्फो में भी देख सकते हो। इसका जो रिजोल्यूशन है ये two forty into three twenty है, तो ये इसको चेंज नहीं किया है। ये मैंने ये दो प्रोसेस हो गया। अब जो तीसरा प्रोसेस है इसका जो साइज है वो देख लेते हैं कि इसका अगर आपको साइज चेंज करना है तो यहाँ पे साइज़ 94 के बी है, लेकिन आपका जो डॉक्यूमेंट है उसमें 70 के बी के अंदर ही मांगेगा। तो अब हम इसके साइज को भी चेंज कर लेते हैं। तो यहाँ पे मुझे गूगल पे सर्च करना है इमेज साइज डिक्रीज, बहुत सारे वेबसाइट आएंगे, आपको परेशानी होगी, लेकिन यहाँ पे P I seven image tool दिख रहा है ना, इसका भी मैं लिंक आपको दे दूंगा। इस पर आपको नॉर्मली क्लिक करना है। तो मैंने यहाँ पे क्लिक किया, मैं यहाँ पे सेलेक्ट इमेज करता हूँ, तो ये मेरा जो इमेज उसको मैंने सेलेक्ट कर लिया और यहाँ पे मुझे के बी डाल देना है। देखो सेवेंटी के बी का चाहिए तो मुझे सेवेंटी नहीं डालना है, मुझे इसको सिक्सटी कर देना है। उसके बाद यहाँ पे रिड्यूस साइज कर देना है। इंक्रीज भी अगर आपको करना है तो इसी वेबसाइट पे जाके आप फोटो को इंक्रीज कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने डाउनलोड किया, देखो फिफ्टी एट के बी का हो चुका है, बिल्कुल परफेक्ट है। इसको मैं यहाँ से डाउनलोड कर लेता हूँ, ठीक है। ये जो ऐड आया इसको मैं कट करता हूँ, तो देखो ये फिफ्टी एट के बी का मेरा फोटो डाउनलोड हो चुका है। और इसी तरीके से आपको सिग्नेचर को भी एडिट करना है तो यहाँ पे आपको जाना है रिसाइज इमेज पे, यहाँ पे I love M G लिखा हुआ है, इस पर आपको नॉर्मली क्लिक करना है, यहाँ पे सेलेक्ट इमेज करना है। ये जो मेरा सिग्नेचर है देखो one seven eight seven into one six eight nine pixel का है, तो इसको मुझे जितना चाहिए होता है, रिकमेंडेशन होता है, उतना मैं कन्वर्ट करना है। तो यहाँ पे मेंटेन एक्सेप्ट रेशियो पे मैंने क्लिक किया और यहाँ पे साइज़ देख लेता हूँ तो वन फोर्टी इंटू सिक्सटी लिख रखा है। तो यहाँ पे वन फोर्टी जो है वो विड्थ था, तो इसको मैंने वन फोर्टी कर दिया, और जिसका हाइट था उसको वो था सिक्सटी, तो इसको मैंने सिक्सटी कर दिया। उसके बाद रिसाइज इमेज पे मैंने क्लिक किया और ये इसको मैंने डाउनलोड कर लिया। लेकिन यहाँ एक चीज़ ध्यान देना कि ये जो वेबसाइट है ये चीज़ों को जब रिसाइज करता है तो उसका साइज़ भी इंक्रीज़ और डिक्रीज़ करता है, तो इसको इसने 2.8 के बी का कर दिया है। लेकिन आपको साइज़ का इमेज का जो भी आपका सिग्नेचर था वो कितने के बी का चाहिए, तो 30 के बी टू 70 के बी के बीच में चाहिए। इस वजह से आपको इसको जिसका जो साइज़ है उसको भी चेंज करना पड़ेगा। उसके लिए मैंने आपको एक वेबसाइट बता रखा था ना, ये वाला वेबसाइट देखो मैं आपको दिखाता हूँ, P I seven image tool करके, जिससे आपने वहाँ पे साइज़ को इंक्रीज़ किया था। तो इसी साइट पे आपको जाना है, यहाँ पे आपको सेलेक्ट इमेज करना है, क्लिक, इसको मैंने क्लिक किया, ये जो मेरा सिग्नेचर है इसको क्लिक किया, इसको ओपन किया और यहाँ पे मुझे साइज़ को इंक्रीज़ करना है, तो यहाँ पे मैं 40 कर लेता हूँ। दो के बी के था, टू पॉइंट एट के बी का था, लेकिन इसको मैं देखो थर्टी टू सेवेंटी का चाहिए तो फोर्टी या फिफ्टी लिखना, ठीक है। तो मैंने इंक्रीज साइज़ पे क्लिक किया और यहाँ पे ये इंक्रीज़ हो गया। तो ये प्रोसेसिंग इमेज कर रहा है, थोड़ा इसमें टाइम लगता है। तो यहाँ पे ये फोर्टी के बी का हो गया, इसको मैं डाउनलोड कर लेता हूँ। देखो ये फोर्टी के बी का डाउनलोड हो गया। और जो लास्ट स्टेप था वो आपका सर्टिफिकेट था टेंथ वाला, उसको जेपीजी टू पीडीएफ में कन्वर्ट करना होगा, तो उसके लिए भी ये वेबसाइट है I love PDF करके, इस वेबसाइट पे जाना और वहाँ पे आपको सेलेक्ट इमेज करना है यहाँ पे, और सेलेक्ट इमेज करके जो भी फोटो होगा उसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको पेज साइज वगैरह कुछ भी नहीं करना है, यहाँ पे कन्वर्ट टू पीडीएफ करना है और ये पीडीएफ कन्वर्ट करके आपको यहाँ पे डाउनलोड कर देगा, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा प्रोसेस था। और ये आपका जो साइज है ना ये कम या ज़्यादा हो तो इसको आप इंक्रीज़ भी कर सकते हो। आपको मैंने टूल बता दिया, सारा का सारा टूल बता दिया आपको, व्हाइट बैकग्राउंड के लिए बता दिया, इंक्रीज साइज के लिए भी पी पिक्सल सेवन इमेज टूल करके ये बता दिया, और I love image पे तो सब कुछ हो जाता है। सिग्नेचर का एरिया है ना वो बिल्कुल परफेक्ट होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आपका डॉक्यूमेंट जो मतलब आपका जो फोटो है उतने आपने इतना खींच रखा है, इतना स्कैन कर रखा है और उसके बीच में इतना छोटा सा सिग्नेचर कर रखा है जो कि विजिबल ही नहीं हो रहा है, ठीक है। तो ये जो एरिया इसका ध्यान रखना, इतना एरिया आपका होना चाहिए सिग्नेचर का, और विजिबल बिल्कुल परफेक्ट होना चाहिए आपका सिग्नेचर, तो इसको ध्यान रखना। और दूसरी जो चीज़ है वो आपका फोटो और ये जो सिग्नेचर है इसका फॉर्मेट जेपीजी फॉर्मेट में होना चाहिए, तो वो डिटेल में जाके देख लेना। सबसे पहले यही काम करना कि देख लेना कि आपका जो फोटो है वो किस फॉर्मेट में है, तो इस फॉर्मेट में आपको पहले कन्वर्ट कर लेना। और कन्वर्ट करने के लिए बिल्कुल सिंपल ही है, उसी वेबसाइट पे जाना जो, जो वेबसाइट मैंने आपको रिकमेंड कर रखी है, वहाँ पे आपको जेपीजी फॉर्मेट कन्वर्जन में भी ऑप्शंस देखने को मिल जाएगा। तो वहाँ पे कन्वर्ट करके उसके बाद सारे के सारे कन्वर्जन करना जो मैंने आपको अभी बता रखा था। और जो पीडीएफ है वो भी ध्यान रखना कि बिल्कुल विजिबल हो, स्कैन अच्छे से प्रॉपर लाइटनिंग में करना क्योंकि वो अपलोड हो रही है, ठीक है। तो उसको 200 से 300 के बी के बीच में ही रखना, मतलब 500 के बी के अंडर ही रखना, और इतना छोटा मत कर देना 20 से 25 के बी का, ठीक है। 100 से 200 के बी रखोगे तो वो प्रॉपर विजिबल भी रहेगी। और देखो फॉर्म वगैरह फिल होने के बाद सी बी टी वन का डेट वगैरह भी काफ़ी जल्दी आएगा। तो अगर आपने कोई मॉक वगैरह परचेज नहीं कर रखा है, फिर मॉक वगैरह नहीं दे रहे हो, तो लग जाओ तैयारी में और प्रीप ऐप को यूज़ कर सकते हो मॉक वगैरह देने के लिए। इसमें बहुत सारे मॉक्स फ्री भी हैं और इसका जो प्राइस है वो भी काफ़ी अफोर्डेबल है, थ्री फोर्टी नाइन में वन ईयर वैलिडिटी के साथ मिल जाता है। आपको ऊपर एक कोड दिख रहा होगा जिसमें आपको G G N one two three use करोगे तो ये टू नाइन्टी नाइन रुपीज़ में मिल जाएगा वन ईयर वैलिडिटी के साथ। और इसमें आपको सेक्शनल मॉक्स या फिर एन टी पी सी के C B T one, C B T two जितने भी इन्फॉर्मेशन वगैरह होती हैं सब कुछ एक ही प्लेटफॉर्म पे मिल जाएगा। यहाँ पे आप देख लो साइंस वगैरह के जो मॉक्स होते हैं, सेक्शनल क्वेश्चंस होते हैं, क्विजेस वगैरह होते हैं, वो भी इस पर टाइम टू टाइम होते रहते हैं। तो इसको आप चाहो तो एक बार ट्राई कर सकते हो, उसके बाद आपको अच्छा लगे तो इसको परचेस भी कर सकते हो, लिंक आपको कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा।